तो हेलो गाइज, तो स्वागत है आपका हमारा प्लेटफॉर्म science mahal पर। तो आज का जो हमारा वीडियो है आप इजीली देख सकते हैं गाइज क्या लिखा हुआ है। तो यहाँ पर अगर आप इजीली देखें तो लिखा क्या हुआ है, थोड़ी सी हम पेन की कॉलर कैसा ले ले तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। हम्म तो गाइज यहाँ पर आज का जो हमारा टॉपिक है वह है पौधों में पोषण और कक्षा सात के लिए है। और आज हम क्या कर देंगे, chapter को समाप्त कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा भी हुआ है chapter समाप्त हो जाएगा, ठीक है। और एक बात तो मैं यह क्लियर करूँगा साथ ही कि अगर आपको इस वीडियो में अगर आपको इस वीडियो में जो मैं समझाऊंगा अगर आपको नहीं आएगा ना तो आप वीडियो के नीचे यार कुछ भी लिख कर चले जाना, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पौधों में पोषण और क्लास सातवां के लिए है, और जो कि आज हम chapter समाप्त कर देंगे। छोटा छोटा वीडियो बनाने बनाने में बहुत सी प्रॉब्लम होती है, इसलिए मैंने सोचा कि यार एक ही वीडियो में क्यों ना कंप्लीट कर दूं। तो आप वीडियो को एंड तक देखिए, यानी अंतिम तक देखिए, हो सकता है मैं आपको जो समझाऊंगा बहुत ही अच्छे से समझ पाएंगे। तो चलिए आप बहुत ही ध्यान दीजिएगा बारीकी से। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं यहाँ पर इंट्रोडक्शन दे दे रहा हूँ कि यार आज समझना क्या है, तो पौधों में पोषण, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले भाई का नाम जान लो, मेरा नाम है pappu और आप सभी का स्वागत है फिर से हमारा प्लेटफॉर्म science mahal पर, ठीक है। तो वीडियो स्टार्ट है और आप देखने का प्रयास कीजिए। तो इसको हम साइज छोटा करते हैं और सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने लिखा क्या है। तो यहाँ पर अगर आपको अगर इजीली देखें तो लिखा क्या हुआ है, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, लिखा हुआ पोषण क्या है। अगर गाइज आपसे पूछ दिया जाए कि पोषण क्या है, पोषण किसे कहते हैं, पोषण से आप क्या समझते हैं, इस सब का मतलब एक ही होता है, जो आपको आता है ना गाइज वही आपको लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पर इजीली आप देख सकते हैं खाने की प्रक्रिया को हम पोषण कहते हैं। जी हाँ गाइज, साधारण सा अगर आपको समझना है तो खाने के प्रक्रिया को ही हम क्या कहते हैं, पोषण कहते हैं। तो लगता है आपको पोषण आसानी से आ गई होगी, यानी हम कुछ भी खाते हैं ना यार तो वही तो आपको क्या कहलाता है, पोषण कहलाता है, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर आपको पोषण समझ आई कि नहीं आई, ठीक है। तो चलिए अब हम आगे चलते हैं और हाँ, पेन और कॉपी लेकर रेडी हो जाइए, जिससे आप अच्छे तरीक़ों से नोट्स तैयार कर पाएँ और एग्जाम में नंबर ज़्यादा से ज़्यादा ला पाएँ, ठीक है। तो यहाँ पर अब हम चलिए समझाते हैं आपको कि आखिर पोषक तत्व क्या है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा क्या हुआ है, पोषक तत्व क्या है। तो पोषक तत्व क्या है, किसे कहते हैं, इससे आप क्या समझते हैं और इसका परिभाषा दीजिए। सबका मतलब एक ही होता है, जो आपको आता है वही लिखना है। तो यहाँ पर इजीली आप परिभाषा देख सकते हैं कि भोजन में उपस्थित भोजन में उपस्थित कार्बो सॉरी कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन और खनिज लवण इत्यादि को ही हम कहते हैं पोषक तत्व। कहने का मतलब यह है साथ ही कि हमारा जो भोजन होता है, यानी जो हमारा खाना होता है, उसमें ही गाइस क्या पाए जाते हैं, तो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन और खनिज लवण। तो यही सब आपके क्या होते हैं, पोषक तत्व होते हैं। तो यह आपको क्या करनी पड़ेगी, तो यार ध्यान देनी पड़ेगी, ठीक है। तो यह सब बातों को आपको ध्यान देना पड़ेगा। और चलिए आगे की बातों को हम देखते हैं। यह भी बात आपको आसानी से आ गई होगी, ठीक है। तो अब हम चलते हैं आगे की ओर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आगे की बात है कि खाद्य फैक्ट्री क्या है। खाद्य का मतलब होता है खाने वाला, यानी खाने वाला फैक्ट्री, यानी कह सकते हैं कि जहाँ पर, यहाँ पर परिभाषा देखें तो जहाँ पर बहुत सारा भोजन उपस्थित हो, यानी खाद्य फैक्ट्री हम किसको कहेंगे, तो खाद्य फैक्ट्री हम उसको, यहाँ पर खाद्य लिखा चुकी है बट यहाँ पर खाद्य होनी चाहिए थी, ठीक है। तो यहाँ पर आपको समझनी है खाद्य फैक्ट्री। खाद्य फैक्ट्री आखिर हम किसको कहेंगे, यानी जहाँ पर भोजन का क्या हो, बहुत सारा हो, समूह हो। तो जैसे हमारा भोजन सब मानते हैं कि यहाँ पर एक कमरा है, ठीक है, और इसमें बहुत प्रकार के मतलब यहाँ पर भोजन यहाँ पर रखे हुए हैं, तो बहुत प्रकार के भोजन रखे हुए हैं। तो अब हम कहेंगे ना कि यार वहाँ पर यार भोजन के फैक्ट्री है, यानी खाद्य फैक्ट्री है। तो खाद्य फैक्ट्री हम किसको कहेंगे, जहाँ पर बहुत सारे भोजन उपस्थित होंगे, ठीक है। तो यह भी बात आपको बहुत ही बारीकी से समझ में आ गई होगी। तो चलिए अब हम समझते हैं आगे की ओर और आगे की बातें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने लिखा क्या है कि प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक कच्चे पदार्थ। गाइज हमें यह पढ़ने की ज़रूरत क्यों पड़ी, तो जैसा कि आप सबको पता है कि हमारी जो पौधा होते हैं उनको तो हम कभी खाना देते नहीं हैं। तो गाइज प्रकाश के ही उपस्थिति में क्या कर लेते हैं ना, वे प्रकाश को संश्लेषण कर लेते हैं, यानी प्रकाश को वह ग्रहण करके और वह अपना भोजन बना लेते हैं। तो प्रकाश संश्लेषण यानी प्रकाश को जो ग्रहण करते हैं उसको हम कहते हैं प्रकाश संश्लेषण। तो गाइज यहाँ पर प्रकाश संश्लेषण यानी जब पौधा भोजन बनाते हैं तो उसमें क्या क्या ज़रूरत होती है यहाँ पर इजीली आप देख सकते हैं। तो यार जब भोजन बनाते हैं तो यहाँ पर आप देखें तो लिखा क्या हुआ है कि क्लोरोफिल वर्णक। तो गाइज क्लोरोफिल वर्णक जो होता है, जैसा कि आप सबको पता ही होगा कि वह कहाँ पर होता है, तो जो पौधों की हरी पत्तियाँ में पाई जाती है। जी हाँ गाइज, यह भी आपको पता होगा कि हमारा जो क्लोरोफिल वर्णक होता है वह कहाँ पर होता है। तो थोड़ा सा इसको अगर साइज बड़ा कर ले तो आपको इजीली देख पाएंगे। तो यहाँ पर अगर आप इजीली देखें तो लिखा क्या हुआ है कि क्लोरोफिल वर्णक वह जो होता है ना यार, वह कहाँ पाई जाती है, तो हरी पत्तियाँ जो होती है ना उनमें क्या होता है, यह पाई जाती है। अभी हम आगे बात करेंगे कि आखिर क्लोरोफिल होता क्या है। और इसके बाद आता है कार्बन डाइऑक्साइड। तो गाइस कार्बन डाइऑक्साइड है ना, यह हमारा क्या है, एक गैस है जो कि वायु में उपस्थित है। वायु कहने का मतलब पवन, या कह सकते हैं बोलचाल की भाषा में हवा। तो हमारा जो कार्बन डाइऑक्साइड है कहाँ पर उपस्थित है, तो हवा में ही उपस्थित है, यानी कह सकते हैं वायुमंडल में, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर और भी बातें हैं जो कि आप इजीली देख सकते हैं। जल एवं खनिज लवण, तो जल और एवं खनिज लवण ये क्या है, पोषक तत्व हैं जो कि आपके मिट्टी के अंदर होते हैं। जी हाँ गाइस, हमारा जो जल एवं खनिज लवण होते हैं वह कहाँ पर होते हैं, मिट्टी के अंदर होते हैं। यार आप ऐसे ना समझो कि हमारा जो कल का पानी होता है वह कहाँ से निकलता है, तो गाइस मिट्टी के अंदर से ही निकलता है ना। तो गाइस आप ऐसे समझो कि हमारा जो जल और खनिज लवण कहाँ पर होता है, मिट्टी के अंदर होता है, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यही आपका क्या कहलाएगा, प्रकाश संश्लेषण, ठीक है। तो इजीली अगर आप प्रकाश संश्लेषण का परिभाषा देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर सबसे पहले आप यहाँ पर इसको नोट कर लीजिए और इसके बाद हम आपको समझाते हैं कि आखिर यह प्रकाश संश्लेषण होता क्या है। तो गाइस यहाँ पर आप प्रकाश संश्लेषण को इजीली समझ सकते हैं कि यहाँ पर लिखा हुआ है प्रकाश संश्लेषण। तो प्रकाश संश्लेषण आप समझने से पहले प्रकाश तो समझ ही रहे हैं कि सूर्य से आने वाली किरणें क्या है, प्रकाश है, और संश्लेषण यानी जो प्रकाश का उपयोग करता हो। तो गाइस क्या हम प्रकाश का उपयोग करके रह सकते हैं? जी हाँ, हम रह सकते हैं, पर ज़्यादा देर तक नहीं रह सकते। लेकिन क्या पेड़ पौधे प्रकाश का उपयोग कर रह सकते हैं? जी हाँ गाइस, हमारा जो पेड़ पौधे होते हैं ना, वे प्रकाश का उपयोग कर ज़्यादा दिनों तक रह सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा भी हुआ है कि हरे पौधे द्वारा, हरे पौधे द्वारा सूर्य की उपस्थिति में, गाइस सूर्य जब उपस्थित है तो सूर्य को उपस्थिति में chlorophyll, carbon dioxide, carbon dioxide क्या है, गैस है, और जल एवं खनिज लवण का उपयोग कर यह भोजन बनाते हैं। जी हाँ गाइस, आपको मैंने पहले ही बताया था कि हमारी जो पौधे होती है वे क्या करती है कि कार्बन डाइऑक्साइड वायु से लेती है और जल एवं खनिज लवण कहाँ से लेती है, भूमि से, और सूर्य की जो हमारी प्रकाश होती है वह आपको लेती है और इसके बाद क्या करती है, वह भोजन बनाती है। और भोजन बनाने के बाद हमारी जो पेड़ पौधा थी क्या लेती थी, तो कार्बन डाइऑक्साइड, लेकिन यहाँ पर भोजन बनाने के बाद वह ऑक्सीजन छोड़ती है। तो गाइस यहाँ पर इजीली देख सकते हैं ऑक्सीजन छोड़ने की क्रिया को हम कहते हैं प्रकाश संश्लेषण। यानी अगर इजीली परिभाषा देखा जाए तो हम ऐसे कह सकते हैं कि हरे पेड़ पौधे जो होते हैं सूर्य को उपस्थिति में भोजन बनाते हैं तो उसमें कार्बन डाइऑक्साइड और जल एवं खनिज लवण लेते हैं और लेने के बाद वे क्या करते हैं कि ऑक्सीजन को वायुमंडल में यानी हवा में क्या कर देते हैं, छोड़ देते हैं। तो वही गाइज आपको कहला कहलाता है आपको प्रकाश संश्लेषण। तो गाइज क्या आपको प्रकाश संश्लेषण आई कि नहीं आई, प्रकाश संश्लेषण आई कि नहीं आई, आप वीडियो के नीचे यार लिख कर जरूर बताना, ठीक है। तो चलिए अब हम समझते हैं आगे की बात तो, और आप यहाँ पर गौर कीजिएगा। तो यहाँ पर आप गौर कीजिए लिखा क्या हुआ है, रंध्र क्या है। तो गाइज अगर सिंपल सी बात करें तो रंध्र हम छिद्र को बोलते हैं, और यहाँ पर वही दिख वही लिखा भी हुआ है, आप देख सकते हैं कि पौधों की पत्तियाँ जो होती है उस जो यहाँ पर देख सकते हैं पौधों की पत्तियाँ की सतह पर छिद्र होते हैं जिसे हम रंध्र कहते हैं। और रंध्र का द्वार कोशिका द्वारा क्या होता है, घिरे होते हैं, और यह पत्तियों के दोनों भाग कह सकते हो ऊपर नीचे में पाई जाती है। कहने का मतलब है गाइज कि हमारा जो पत्ती होता है, हमारा जो पत्ती होता है क्या इस टाइप की होती है, आप देख सकते हैं। ओहो, क्या कभी आपने पत्ती को देखा है कुछ इस प्रकार की होती है? तो आपने देखा ही होगा। तो आपने यार यह जो पत्ती होता है ना, पत्ती के ऊपर बहुत सारे छोटे छोटे छिद्र होते हैं, तो वही छिद्र आपको क्या कहलाते हैं, रंध्र कहलाते हैं। और रंध्र का द्वार क्या होता है, कोशिका के द्वारा वहाँ पर घिरा होता है, ठीक है। तो अगर हम उसको बड़ा जूम कर कर देखें तो वो आपको दिखाई पड़ेगी कि कोशिका द्वारा क्या है, वो बंद है द्वार, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने रंध्र का परिभाषा लिख दिया है और आप यहाँ पर समझने का प्रयास कीजिए। तो क्या आपको रंध्र समझ में आई कि नहीं आई? रंध्र हम किसको कहेंगे कि हरे जो पत्तियां होती है पौधों की, उन पर बहुत सारे छिद्र होते हैं। तो गाइस वही कहलाता है आपको रंध्र। और इसके द्वारा होता क्या है कि वे गैसों का आदान प्रदान करती है, यानी गैसों का आदान प्रदान करती है, ठीक है। तो गैसों का आदान प्रदान करती है तभी आपको हमारे पास ऑक्सीजन आ पाता है और उनको पास कार्बन डाइऑक्साइड जा पाता है, ठीक है। तो इजीली आप यहाँ पर समझ सकते हैं। और अब हम समझते हैं आगे की बातें। तो यहाँ पर आगे की बातें में लिखा भी हुआ है कि यदि प्रकाश संश्लेषण नहीं होगा तो गाइज क्या होगा। तो गाइज क्या आपको जवाब पता है? अगर आपको जवाब पता है तो आप इजीली दे सकते हो। यदि प्रकाश संश्लेषण नहीं होगा तो क्या होगा? तो गाइज प्रकाश संश्लेषण होता है तभी तो पेड़ पौधे खाना बना पाते हैं, और वही नहीं होगा तो क्या होगा? तो गाइज आपको तो पता ही है कि पेड़ पौधे जब खाएंगे ही नहीं तो हमको भोजन प्राप्त कहाँ से होगा। एग्जाम्पल समझिए, जब पेड़ पौधे भोजन खाएंगे ही नहीं तो क्या हम लोग जीवित रह पाएंगे? जब उन लोग ही नहीं भोजन कर पाएंगे तो वह भोजन वे कहाँ से दे पाएंगे? तो यदि प्रकाश संश्लेषण नहीं होगा तो क्या होगा? तो बस आपको यहाँ पर ख्याल रखनी है कि अगर नहीं होगा तो प्राणियों को खाद्य पदार्थ यानी खाने वाले पदार्थ उपलब्ध नहीं होगा और धीरे धीरे पृथ्वी पर जो जीव हैं उनका अंत हो जाएगा।
तो गाइस यह भी बात आपको आसानी से आ गई होगी कि यदि प्रकाश संश्लेषण नहीं होगा तो क्या होगा, हमें खाद्य पदार्थ उपलब्ध नहीं होगा और धीरे धीरे हम लोग कहाँ पर चले जाएंगे, तो आप समझ ही रहे हैं कि हम लोग कहाँ पर चले जाएंगे। तो चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातों। यहाँ पर आप सब देख सकते हैं लिखा भी हुआ है वृक्षारोपण। तो वृक्षारोपण यह होता क्या है, तो गाइस हमारा जो वृक्ष होता है, वृक्ष जो छोटे छोटे होते हैं उनको सही जगह पर लगाना, यह कह सकते हैं रोपना क्या कहलाता है, वृक्षारोपण। तो गाइस वृक्षों को रोपना क्या कहलाएगा, वृक्षारोपण, ठीक है। तो यार यह रोपा क्यों जाता है, तो आप सबको पता है कि हम लोग क्या लेते हैं, तो ऑक्सीजन लेते हैं और छोड़ते क्या है, तो कार्बन डाइऑक्साइड। तो गाइस हमें जीवित रहने के लिए हमें पेड़ पौधों को लगाना बहुत ज़रूरी है। इसलिए सरकार क्या करती है कि हर साल स्कूलों में, यानी जो हमारी जो कॉलेजें होती है उनमें यार वृक्षारोपण का वहाँ पर नियम लागू करता है कि हर स्कूल हर कॉलेज में वहाँ पर वृक्ष रोपा जाए। इससे हमारा जो पर्यावरण है शुद्ध रहे और हम ज़्यादा दिनों तक जीवित रह पाए। तो गाइस वृक्षारोपण हमें करना भी चाहिए, इससे हम बहुत दिनों तक स्वस्थ रहें, अन्यथा आप खुद व खुद क्या हो जाएंगे, चले जाएंगे। और कहाँ चले जाएंगे, यानी समझ जाइए कि आप दुनिया से चले जाएंगे, ठीक है। तो वृक्षा वृक्ष जो होते हैं उनको रोपना बहुत आवश्यक होता है, ठीक है। तो वृक्षारोपण आपको क्लियरली आ गई होगी। तो गाइज यह भी बातें आपको क्लियर आ गई होगी। अगर आ गई हो तो यार वीडियो को लाइक कर दो। और चलिए हम आगे की बातों को यहाँ पर देखते हैं। तो यहाँ पर अगर आप इजीली देखें तो लिखा क्या हुआ है कि क्या सफ़ेद रंग वाली पत्तियों में भी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है। गाइज हमने तो यार सुना था कि यार हरी पत्तियों में क्या होती है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है। लेकिन अब बात आती है कि यार क्या सफ़ेद रंग वाली पत्तियों में भी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है। तो गाइज आपको घबरानी नहीं है, आप सही जगह पर आए हैं। तो गाइज आपको करना क्या है, बस आप इजीली यहाँ पर देख सकते हैं डिफिनेशन लिखा क्या हुआ है, बस आपको हो गया। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हरी पत्तियों के अलावा अन्य रंग की पत्तियों में भी क्या होता है, जी हाँ प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है। कहने का मतलब है गाइस कि अगर कोई पत्ता अगर हरा नहीं है, इसका मतलब यह नहीं कि वह प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं करती है। जी हाँ गाइस, अगर वह कैसा भी उसका रंग है, जब तक वह पेड़ के मतलब पेड़ में लगा हुआ है तो तब तक वह क्या करता है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करता है तो करता है, ठीक है। तो यह बात आपको आई कि नहीं आई, यानी अगर इजीली देखा जाए फ्रेंड्स, तो यहाँ पर आपको समझना क्या है कि यार हमारी जो हर रंग की जो पत्तियाँ होती है उनमें भी क्या होता है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है, ठीक है। तो बस आपको इजीली याद रखना है कि जब तक भैया पेड़ में है पत्ती तब तक वह क्या करेगा, प्रकाश संश्लेषण लेगा ही लेगा, ठीक है। तो गाइस चलिए अब हम चलते हैं आगे की ओर।
तो गाइस यहाँ पर आप आगे देख सकते हैं कि आगे लिखा क्या हुआ है, सवाल क्या है। तो गाइस मैं जो यहाँ पर समझा रहा हूँ ना, सिर्फ आपके लिए समझा रहा हूँ, बस आप ध्यान दीजिए। अगर एक मिनट भी अगर आप मिस करते हैं तो हो सकता है आप नहीं समझ पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप इजीली देख सकते हैं कि यार लिखा क्या हुआ है कि गीली जगहों पर हरे रंग के जमे चिकनी सतह को हम क्या कहते हैं, शैवाल कहते हैं, और इनमें भी क्लोरोफिल होता है, ठीक है। तो इनमें भी क्या होता है, क्लोरोफिल होता है, और इसलिए यह प्रकाश संश्लेषण द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, अतः यह क्या है, स्वपोषी है। तो गाइस यहाँ पर आपको समझना क्या है कि हमारा जो शैवाल होता है वह क्या होता है। तो आप ऐसे समझिए ना यार, आपके घरों पा घरों में यार कल होंगे, कल नहीं समझिए नल भी होंगे। तो नल होंगे तो यार नल के पास आप देखना यार कि वहाँ पर आप अगर वहाँ पर अगर ज़्यादा देर तक अगर पानी वहाँ पर अगर जमा हुआ रहता है ज़्यादा दिनों तक, तो वहाँ पर आप देखेंगे तो हरे हरे टाइप के आपको कुछ सतह देखने को मिलेंगे, जो कि आप अगर उसको टच कीजिएगा तो हो सकता है आप छलक जाएंगे, यानी आप वहाँ पर वो कितना होता है, चिकनी होता है, तो आप वहाँ पर छलक जाएंगे। तो सवाल आपको याद रखनी है कि गीली जगहों पर हरे रंग की एक सतह जमी होती है गाइज, वही होता है आपका शैवाल। और यह क्या करता है, प्रकाश लेकर के अपना भोजन स्वयं बनाता है, इसलिए यह क्या है, स्वपोषी है। तो स्वपोषी, और अभी हम आगे बताएंगे कि यह होता क्या है। तब तक के लिए आप यहाँ पर देखिए सवाल का जो डिफिनेशन है कुछ इस प्रकार के आप आसानी से लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप इजीली देख सकते हैं। और अब हम चलते हैं, और हाँ इसमें भी क्लोरोफिल होता है, यानी यह जब हरा है तो क्या इसमें होगा, क्लोरोफिल होगा तो होगा, ठीक है। तो यह भी बात आपको आसानी से याद रखनी है। तो गाइज अब आते हैं अब नेक्स्ट और, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमें समझनी क्या है स्वपोषण। तो आइए दोस्तों अब हमें समझना क्या है स्वपोषण होता क्या है। तो बस आप ध्यान दीजिए यहाँ पर लिखा क्या हुआ है। तो गाइज यहाँ पर अगर आप देखोगे तो लिखा हुआ है कि जो सजीव अपना भोजन खुद बना ले वही तो आपका होता है स्वपोषण। गाइज कहने का मतलब है यार हम भी तो खुद ही बना लेते हैं, लेकिन यह अब ज़रूरी नहीं यार हम लोग तो खुद खाना बना ही लेते हैं, बट ऐसे नहीं कि यार जब कह सकते हैं हम लोग कभी-कभी होता भी है कि यार हम लोग दूसरे जंतु को भी मार कर खा लेते हैं, तो हम लोग क्या है स्वपोषी नहीं है। तो गाइस यहाँ पर स्वपोषण यानी इसको हम स्वपोषी भी कह सकते हैं। तो समझना यहाँ यह है कि जो सजीव, सजीव तो पता है ना यार, सजीव हम आपको पता है तो आप इजीली समझ सकते हैं। सजीव एक हम है एक आप है, यानी जिनमें वृद्धि हो, इजीली अगर समझा जाए तो जिनमें वृद्धि हो यानी जो छोटा से बड़ा होता हो उसको हम सजीव कहेंगे। आपको बहुत सारे ऐसे लक्षण हैं बट आपको मैंने एक ही दिया है। तो जो सजीव अपना भोजन खुद बना ले वही आपका होता है स्वपोषण। जैसे हरा पेड़ पौधा, गाइज क्या आपने कभी इनको खा मतलब खाना दिया है? नहीं ना दिया है, तो गाइज यही तो है आपका स्वपोषण। ठीक है, तो स्वपोषण आपको समझ आई कि नहीं आई? जी हाँ गाइज, यही आपका है स्वपोषण। अब चलिए हम समझते हैं आगे की बातें। तो यहाँ पर लिखा हुआ है परपोषण या विषम पोषण। तो गाइज परपोषण या विषम पोषण, तो हमने पर पर यहाँ पर हटा देंगे तो यहाँ पर पोषण तो पता है कि खाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, तो पोषण कहते हैं। अगर विषम हटा दे तो पोषण हमें पता है कि क्या होती है, खाने की प्रक्रिया यार पोषण कहलाती है, आपको तो पता है ना। तो यहाँ पर हमें समझनी क्या है पर पोषण आखिर होती क्या है। तो गाइस यहाँ पर परिभाषा आप इजीली देखें तो इस प्रकार के है कि ऐसे जीव जो अपने भोजन के लिए पौधे अथवा जीवों पर निर्भर रहते हैं तो वही गाइस आपको कहलाते हैं परपोषण या कह सकते हैं विषम पोषण। ठीक है, तो गाइस यहाँ पर आप एग्जाम्पल देख सकते हो कुछ इस प्रकार की है, आहरित पौधा एवं कवक। जी हाँ गाइस, आहरित पौधा एवं कवक, यह जो पौधा है ये दूसरे पौधे पर क्या होते हैं, निर्भर होते हैं। ठीक है, तो गाइस यह भी बात आपको समझ आ गई होगी कि विषम पोषण या परपोषण क्या होता है। यानी इजीली समझा जाए तो हम भी एक क्या है, विषम पोषण है। ठीक है, तो विषम पोषण हम किसको कहेंगे, जो दूसरे जीवों पर आश्रित होता हो, तो गाइस उसे ही हम क्या कहते हैं, विषम पोषण कहते हैं। तो यह भी बात आपको क्लियर आ गई होगी। अब चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातों। तो हम देख लेते हैं कि यार हमारा टाइम कितना हुआ। तो गाइस अभी भी हमें 22 मिनट हुई है, यानी साढ़े बाईस मिनट हुई है, मतलब chapter यार समाप्ति कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अब समझना क्या है परजीवी पोषण। तो गाइस समझना क्या है परजीवी पोषण, तो आप इजीली देखें परिभाषा तो बहुत ही आसान है यार, अगर मैं नहीं भी बोलूँगा ना तो आप इजीली समझ सकते हो। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखोगे तो लिखा हुआ है कि जब पौधा अपने भोजन के लिए दूसरे जानदार, जी हाँ गाइस यह मेन पॉइंट है, जानदार यानी जिंदा पौधा पर निर्भर रहता हो तो वही आपका क्या कहलाता है, परजीवी कहलाता है। तो गाइस परजीवी पोषण हम किसको कहेंगे, तो वैसे पौधे वैसे पादप जो किसी दूसरे पादप पर निर्भर होते हैं, जैसे जानदार पादप पर, तो वे आपका क्या कहलाते हैं, परजीवी पोषण कहलाते हैं। तो गाइस परजीवी हम किसको कहेंगे, तो अमरबेल क्या है ना गाइस, यह दूसरे पादप से अपना भोजन प्राप्त करता है और वह जानदार पादप से, यानी जिंदा पौधा पर ही आप अगर देहात में देखे होंगे यार चाउमीन समझ रहे हैं, चाउमीन की तरह आपको देखने को मिलेगा पीला पीला टाइप का, तो वह आपको क्या कहलाएगा, अमरबेल होता है। तो वे क्या होते हैं ना यार, दूसरे पौधे पर वह रहकर वे अपना भोजन प्राप्त कर लेते हैं। तो वही है आपका, जब पौधा अपने भोजन के लिए दूसरे जानदार पौधा पर निर्भर होता हो तो गाइस वही तो है आपका क्या, परजीवी पोषण।
आई कि नहीं आई? अगर आई हो तो वीडियो को कर देना लाइक। और चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं, समझना क्या है मृत जीवी पोषण या आखिर होता क्या है। तो गाइस मृत जीवी पोषण, तो यहाँ पर अगर आप इजीली परिभाषा देखें तो बहुत ही आसान है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जब पौधा सड़े गले, सड़े गले या यहाँ पर अमृत लिखा गया, यहाँ पर होता है मृत, ठीक है। तो सड़े गले या मृत पौधा से अपना भोजन यार प्राप्त करता हो तो उसे ही हम कहते हैं मृत जीवी पोषण, ठीक है। यानी आपको इतना बात याद रखनी है कि जो सड़ा गला से अपना भोजन प्राप्त करता हो तो गाइस वही आपका क्या कहलाता है, मृत जीवी पोषण कहलाता है। जैसे हम समझे तो कुकर मुत्ता एक क्या होता है, यह मरा हुआ सड़ा गला से प्राप्त करता है, जिसको हम और भी नाम से कह सकते हैं मशरूम या कह सकते हैं गोबर छत्ता, ठीक है। गोबर छत्ता हम क्यों कह रहे हैं, क्योंकि यार गोबरों पर आपको ये सब कभी काल देखने को मिलेगा, जो कि बरसात के टाइम में, ठीक है। तो गाइज अब हम समझते हैं आगे की बातें, और अगर आपको यहाँ पर बात समझ आ गई हो तो आगे की बातों को आप समझने के लिए तैयार रहिए। और चलिए अब हम आपको समझाते हैं आगे की बातें। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो यार लिखा क्या हुआ है, फफूंद। तो फफूंद क्या है? तो गाइज यहाँ पर परिभाषा आप देख सकते हैं कि सड़ी हुई चीज़ों पर उगने वाली रुई के धागों के समान आकृति को ही हम कहते हैं फफूंद। तो गाइज आप, आप अगो अगर आपको फफूंद समझना है तो आप अचार जानते हैं, आप अचार को ख़राब कर दीजिए और आपको उस पर ना यार रुई जो होता है ना उसके समान आपको धागे के समान आपको देखने को आकृति मिलेगा वहाँ पर, ठीक है। तो वहाँ पर आपको फोटो आकृति यानी उसके साइज का मतलब फोटो देखने को मिलेगा। तो गाइज वही आपका कहलाता है फफूंद। जैसे कि आप अचार पर देख सकते हैं, चमड़े पर भी देख सकते हैं, कपड़े पर और अनाजों पर। गाइज आप ब्रेड समझ रहे यार, वैसे नहीं समझो, दही समझ रहे हो, दही समझ रहे हो यार, दही पर भी आपको देखने को मिलेगा, भूरे भूरे टाइप के आपको देखने को मिलेगा। और उसे अगर ऐसे नहीं देखने को मिलेगा यार, कभी काल आपको ना उसको वैज्ञानिक द्वारा सूक्ष्मदर्शी के द्वारा देखा जा सकता है, ठीक है। तो गाइस फफूंद को आप समझे इजीली तो अचार पर आप आसानी से देख सकते हैं, या हमारा जो ब्रेड होता है वो ब्रेड पर भी क्या होता है, गीला जो ब्रेड होता है उसको पर भी आप देख सकते हैं। अगर उसे खुले में अगर चार पाँच दिन रख दे तो आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो फफूंद आपको यहाँ पर बातें जो परिभाषा है लिख सकते हैं, बहुत ईजी है कि सड़ी हुई चीज़ों पर उगने वाली रुई के धागों के समान आकृति को हम क्या कहते हैं, फफूंद कहते हैं, ठीक है। तो यह भी आपको बात क्लियर हो गई होगी। तो चलिए अब हम समझते हैं आगे की बातें।
तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो लिखा हुआ है कीटभक्षी क्या है। तो गाइस यहाँ पर अगर आप इजीली देखें तो बहुत ही मैंने सिंपल सा समझाया है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए तो लिखा हुआ है कीटभक्षी। तो यार कीटभक्षी को हम इजीली कह सकते हैं, आप कीटहारी भी कह सकते हैं, घटपर्णी भी कह सकते हैं, या हम पिचर पौधा भी कह सकते हैं, ठीक है। तो इन तीनों में से हम कोई भी नामों से यहाँ पर इसको पुकार सकते हैं, तो सबका मतलब क्या होगा, एक ही होगा, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर कीटभक्षी, घटपर्णी, पिचर पौधा हम कह सकते हैं। तो यह क्या है कीटभक्षी? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि घटपर्णी एक अलग प्रकार का क्या है, पौधा है, जिसकी पोषण यानी खाने, जो खाना खाते हैं उसके खा, पोषण करने की क्या है विधि उसकी अलग है। ऐसे पौधों कीटहारी होते हैं। और अब यहाँ पर कीटहारी का जो परिभाषा है बहुत ही सिंपल है कि कीटहारी ऐसे पौधे को हम कहते हैं जो कीटों को पकड़कर अपना भोजन ग्रहण करते हैं। गाइस हमारा जो कीटहारी पौधा होता है ना, तो वे क्या करता है कि यार कीट को पकड़ करके और भोजन प्राप्त कर लेता है। हालांकि मैं आपको चित्र दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ और आप देखने का प्रयास कीजिए। तो हमारा जो कीटभक्षी जो पौधा होता है वह क्या करता है ना यार, कीट को पकड़कर खा जाता है, इसलिए हम उसे कीटहारी भी कहते हैं, या कह सकते हैं घटपर्णी भी कहते हैं, या हम पिचर पौधा भी कहते हैं। तो इन सभी पौधों में से आप कोई भी नाम से बुला सकते हैं, तो आप इजीली यहाँ पर समझ सकते हैं। तो यहाँ पर घटपर्णी यानी कीटभक्षी आपको समझ आई कि नहीं आई, बस आपको इतना बात याद रखना है कि वे पादप, ये वे पौधे जो अपना भोजन कीट को पकड़कर प्राप्त करते हैं, ठीक है, तो वही आपको क्या कहलाते हैं, कीटभक्षी कहलाते हैं, ठीक है। तो गाइज अब हम चलते हैं आगे की ओर। अगर आप इसको लिखना चाहते हो तो यार वीडियो को रोक कर आप ज़रूर लिखना, ठीक है। तो चलिए अब हम समझते हैं सहजीवी संबंध पोषण। तो गाइज सहजीवी का मतलब होता है एक दूसरे में बांटना, संबंध का मतलब मिल मिलाओ, और पोषण का मतलब समझ रहे हैं खाने की विधि। तो एग्जाम्पल से अगर आप परिभा-, यहाँ पर परिभाषा देखें तो यार सिंपल सी है कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा क्या हुआ है कि यह अपना भोजन एक दूसरे के बांटते हुए करते हैं, अतः उन्हें सहजीवी पोषण कहते हैं। जैसे लाइकेन और शैवाल मृतजीवी कवक साथ में रहते हैं और साथ में ही अपना भोजन बांटते हैं और अपना भोजन प्राप्त करते हैं। तो गाइस सहजीवी संबंध आपको समझ आई कि नहीं आई, जो एक दूसरे में बांट कर, मतलब हमारा भोजन तू खाओ और मैं तुम्हारा भोजन खाऊंगा। तो गाइस यही तो आपका होता है सहजीवी पोषण, यानी सहजीवी संबंध पोषण। तो यह भी बात आपको क्लियर हो गई होगी। और चलिए अब हम समझते हैं लास्ट और मेन पॉइंट, जो कि है क्लोरोफिल।
तो सबरी हम कर लिए, अब हम समझते हैं कि यार आखिर क्लोरोफिल हम किसको कहते हैं, ठीक है। तो क्लोरोफिल हम किसको कहते हैं आप इजीली यार देख सकते हो। तो यहाँ पर आप इजीली देखोगे तो लिखा हुआ है कि हरे पौधे की पत्तियां में, हरे पौधे की पत्तियां में एक प्रकार की मतलब अलग प्रकार की आकृति होती है जिसे हम कहते हैं हरित लवक या क्लोरोप्लास्ट, ठीक है। और यह क्लोरो मतलब यह क्लोरोप्लास्टवा में क्या होता है ना गाइस कि हरे रंग का एक रंजक यानी वर्णक पाई जाती है, तो जिसे हम कहते हैं क्लोरोफिल। सिर्फ यह पादप में पाया जाता है। गाइज हमारा जो पत्ती होता है ना उसमें यार एक अलग प्रकार की क्या होती है, आकृति होती है जिसे हम हरित लवक या क्लोरोप्लास्ट कहते हैं। और यह क्लोरोप्लास्टवा में क्या होता है ना गाइज कि आपको हरे रंग का एक वर्णक पाई जाती है, हरे रंग का एक रंजक पाया जाता है, हरे रंग का एक पिगमेंट पाया जाता है जिसे हम कहते हैं क्लोरोफिल। तो यह सिर्फ पादप में पाई जाती है। तो यह भी बात आपको क्लियर हो गई होगी। तो आज का जो वीडियो है यहीं पर समाप्त होता है और आपका chapter भी यहाँ पर समाप्त हो गया। और कुछ छोटी मोटी जानकारी अगर मुझसे भूल हो गई हो तो यार वीडियो के नीचे लिखना, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। मिलता है आपका भाई और एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए यार बने रहना और जुड़े रहना। और हाँ, अगर आप मुझे कुछ देना चाहते हो तो बस एक सब्सक्राइब दे दो, ठीक है, बस एक सब्सक्राइब दे दो, मैं उसी में खुश हो जाऊंगा, ठीक है। और अपना नाम भी नीचे लिख देना यार, ठीक है। तो चलिए यार आज का वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। Bye bye, take care, best of luck. बने रहना और जुड़े रहना, जब तक हूँ तब तक साथ दूंगा ही दूंगा। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त हुआ।